बारतिय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के मताबिक आधार में किसी प्रकार की सूचना अपडेट करने पर यूजर्स को 18 प्रतिशत GST देना पड़ेगा हाला कि आधार के इन्रोल्मेंट समेट अन्य सेवाई अब भी मुफ्त है मीडिया रिकोर्ट के अनुसर प्राधिकरण ने ये भी कहा है कि जब भी आधार कार्ड धारक चार्ज वाली सेवाव का फाइदा लेते हैं तो बुपतान की गई राशी की रसीत आधार सेंडर से जरूर ले ले UIDAI के मताबिक उसके समक्ष ऐसे कई मामले आये थे जहां आधार कार्ड होल्डर्स से सर्विस चार्ज के नाम पर आधार सेंटर्स पर चार्ज वसूला गया या फिर अतरिक्त शुल्क लिया गया इसे देखते हुए आधार सर्विसेस के लिए चार्ज तै किये गए है UIDAI ने लोगों को आगा भी किया है कि तै चार्ज से ज्यादा का भुटा ना किरे वही कोई सेंटर चार्ज वाली सेवाओ पर तै रेट से ज्यादा मांगे तो 1947 पर कॉल कर शिकायत की जा सकती है या फिर help at the rate uidai.gov.in पर mail भी किया जा सकता है कुछ सेवाए फ्री भी है 30 रुपे कुल चार्ज आधार में दी गई biometric details जैसे नाम, पता, mobile number, date of birth और link बदलने पर 25 रुपे का शुल्क और इन सभी सेवाओं पर 18% GST लगाने के बाद 29 रुपे 50 पे से याने 30 रुपे देने होंगे देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले